दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि टीवी इंडेस्ट्री की खुबसूरत और बहतरी नदकारा कृतिका सेंगर इन दिनों अपनी प्रेगनेंसी की वज़े से काफी जादा सुर्खियों में छाई हुई है और इनके घर में बहुत जल्द बच्चे की किलकार्या गुंजने वाली है जिसकी वज़े से इनके घर वाले बेहत खुस है और कृतिका सेंगर और इनके हस्बेंट निकीत अंधीर ने तो अपने घर में जूनियर धीर के आने की तयारिया भी सुरु कर दी है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि अभी नेत्री कृतिका सेंगर ने हाल ही में अपने हजबन के साथ अपनी प्रेगनेंसी में फोटो सूट करवाया है जिसमें कृतिका सेंगर और निकीत अंधीर बहुत खुस नजर आ रहे है और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको क क्रितिका सेंगर की फोटो सूट के बारे में ही जानकारी देंगे और बताएंगे कि कैसे क्रितिका सेंगर ने बेबी बंप फ्लॉंट करते हुए अपना फोटो सूट करवाया है तो आईए जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो के जरिये पर उससे पहले आप अपनी फेव टियों में च्छाई हुई हैं और जबसे इन्होंने अपनी प्रेगनेंशी की खबर अपने फैन्स और अपने परिवारन वालो को बताई है तब ही से सभी इनके प्रेगनेंसी खबर को सुनकर इन्हें धेर सारी बधाईयां दे रहे हैं इसी बिच आपको बता दे कि कृतिका सेंगर ने अपने प्रेगनेंसी में अपने हस्बेन निकेतंधीर की साथ अपने बेबी बंप को फ्लॉंट करते हुए फोटो सूट करवाया है जिसमें कृतिका सेंगर और निक इतंधीर कृतिका सेंगर के माथे पर किस कर रहे हैं और आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि दौनों कितने जादा खुस लग रहे हैं वेल इस फोटो सूट से पहले भी कृतिका सेंगर ने एक वीडियो सेयर किया था जिसमें वो बेबी बंप फ्लॉंट करती हुई डां आकर सोया हुआ है और इंटर्व्यू के दौरान क्रितिका ने बताया कि पैट डॉग दो साल से इनके घर में रह रहा है और क्रितिका ने ये भी बताया कि जब भी निकेत अंधिर सुटिंग के लिए बाहर जाते हैं तो ये अपने पैट डॉग के साथ को मस्ते करती हैं और उ क्रितिका से अंगर की मुलगात हुए थी और इसी बीच पंकस धिर को क्रितिका सेंखर बेहत पसंद आ गई थी। और उन्होंने सोच लिया था कि अप क्रितिका सेंगर ही उनके घर की बहु बनेंगी और अब पूरा परिवार जुनियर धीर से मिलने के लिए काफी जादा एक्साइटेड है तो दोस्तों आपको अभी नेतरी कृतिका सेंगर बेबी बंप फ्लॉंट करती हुई कितनी जादा खुब सूरत लगी आप हमें अपनी राई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथी टीवी इंडेस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले